नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, डीओ ने प्राथमिक शिक्षा निदेशक को भेजी मामले की रिपोर्ट, पारू की रद्द ग्यारह इकाइयों की काउंसलिंग तीसरे चरण में। जी हाँ, अगर आप तीसरे चरण की काउंसलिंग का वेट कर रहे हैं तो ये खबर आपके लिए महत्वपूर्ण होने जा रहा है, क्योंकि मुजफ्फरपुर के पारू के ग्यारह पंचायत नियोजन इकाई ऐसे हैं जो कि तीसरे चरण में काउंसलिंग होगा। इसका रिपोर्ट शिक्षा विभाग की तरफ से दिया गया है। देख लीजिए, खबर शिक्षक बहाली से रिलेटेड है और मुजफ्फरपुर से छप के आ रही है। वरीय संवाददाता के द्वारा इस खबर को प्रकाशित किया गया है। भेजी गई रिपोर्ट में क्या कहा जा रहा है कि अगले चरण में काउंसलिंग की अनुशंसा बाकी के तेईस इकाई की रहेगी मान्यता, ग्यारह की होगी, तेईस नहीं रद्द हुआ है। चयन सूची को वेबसाइट पर डालने के साथ प्रमाण पत्र सत्यापन की कार्रवाई शुरू, यानी कि मुजफ्फरपुर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन काम शुरू कर दिया गया है। चौंतीस पंचायत नियोजन इकाई के लिए हुई थी काउंसलिंग और दो पंचायत नियोजन इकाई ने नहीं सौंपी चयनित सूची का रिपोर्ट। इन पंचायत नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग की गई है रद्द। कहाँ कहाँ रद्द हुआ है वो देख लीजिए। जाफरपुर, चाँद के बारी, बह बहदीनपुर, फतेहाबाद, लालू छपरा, जयमल डुमरी, चक्की, सुहागपुर, नेकनामपुर, मोहम्मदपुर, रघुनाथपुर, जगदीशपुर, बया, यहाँ का काउंसलिंग रद्द हुआ है। अब देख लीजिए, <clears throat> पारू की ग्यारह रद्द पंचायत नियोजन इकाई की काउंसलिंग तीसरे चरण में होगी। प्रखंड की ग्यारह पंचायत नियोजन इकाई की काउंसलिंग को रद्द करते हुए अगले चरण में कराने की अनुशंसा जिला पदाधिकारी ने की है। <coughs> उन्होंने उन्होंने इसको लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशक को मंगलवार को रिपोर्ट भेज दी है। इसके साथ ही पारू प्रखंड की बची हुई तेईस पंचायत नियोजन इकाई की मान्यता बहाल कर दी गई है और इसकी चयन सूची को जिले के एनआईसी की वेबसाइट पर डाल दिया गया है। इसके साथ ही तेईस पंचायत नियोजन इकाई के चयनित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र सत्यापन की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। पारू प्रखंड की चौंतीस पंचायत नियोजन इकाई के लिए काउंसलिंग हुई थी। यह काउंसलिंग तेरह अगस्त को हुई थी। काउंसलिंग में हुई अनियमितता और प्राप्त परिवाद के कारण बीडीओ पारू की ओर से दी गई रिपोर्ट के आलोक में संपूर्ण नियोजन प्रक्रिया की जांच कराने के लिए डीएम से अनुरोध किया गया था। डीएम ने पारू की संपूर्ण नियोजन प्रक्रिया की जांच के लिए संयुक्त जांच कमेटी का गठन किया।
इसमें जिला कार्यक्रम पदाधिकारी मध्याह्न भोजन योजना, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी लेखा योजना और बीडीओ को इसी काउंसलिंग की संपूर्ण प्रक्रिया के जांच का आदेश दिया गया है। संयुक्त जांच कमेटी ने डीएम को जो रिपोर्ट सौंपी उसमें कुल नौ पंचायत नियोजन इकाई में काउंसलिंग की प्रक्रिया सही से नहीं होने तथा दो पंचायत नियोजन इकाई के संबंध में नियोजन समिति की ओर से चयन सूची नहीं देने से संबंधित रिपोर्ट दी गई है। इस जांच रिपोर्ट के आधार पर कुल ग्यारह पंचायत नियोजन इकाई की काउंसलिंग रद्द करते हुए अगले चरण में कराने की अनुशंसा की गई है। तो ये तीसरे चरण का काउंसलिंग का अपडेट हमने दिया दोस्तों। तो इन नियोजन इकाई का आप नाम नोट कर लीजिए, इस जगह पे आपको तीसरे चरण की काउंसलिंग कराया जाएगा। तो जो भी खबर आ रहा है वो खबर हम आपके पास अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा रहे हैं दोस्तों। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही वीडियो न्यूज पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।